Hello investors, welcome to Dhamaka stock channel. आज हम लोग डिस्कस करेंगे AKG EXIM limited share के बारे में। तो पहले हम लोग इस शेयर का फंडामेंटल डेटा चेक करेंगे, उसके बाद इस शेयर का टेक्निकल चार्ट का एनालिसिस करेंगे एंड उसके बाद जानेंगे इस शेयर का नेक्स्ट टारगेट क्या हो सकता है। तो पूरा डिटेल्स जानने के लिए वीडियो में अंत तक बन रही है। तो देखिए, फ्राइडे के दिन ये शेयर आपका हाई गया था 77.70, लो गया था 71.25 एंड फ्राइडे के दिन इस शेयर ने आपका रिटर्न दिया है 1.42% एंड क्लोज हुआ है 75.10 पे। ओके, इस कंपनी का अभी मार्केट कैपिटल है रुपीज 79.55 करोड़, इंटरप्राइज वैल्यू है रुपीज 90.60 करोड़ एंड पीई रेशियो है 70.09। इस कंपनी के ऊपर अभी डेप्थ है रुपीज 12.18 करोड़, तो इसका जो डेप्थ इक्विटी रेशियो निकल के आ रहा है वो आपका आ रहा है 0.55। अगर किसी भी कंपनी का डेप्थ इक्विटी रेशियो एक और एक से कम होता है तो हम लोग उसको अच्छा मानते हैं और यहाँ पे एक से कम ही है। इस कंपनी का अर्निंग पर शेयर है rupees 1.07, return on equity है 5.97% एंड आरओसी है 8.72%। लास्ट ईयर में इस कंपनी में प्रॉफिट ग्रोथ हुआ था 21.82% एंड सेल्स ग्रोथ हुआ था 59.54%। ये जो कंपनी है AKG EXIM, इस कंपनी में प्रमोटर्स का होल्डिंग है 62.09%, पब्लिक का होल्डिंग है 37.91%। अगर किसी भी कंपनी में प्रमोटर्स का होल्डिंग 40% और उससे ज़्यादा होता है तो हम लोग उसको अच्छा मानते हैं और यहाँ पे 40% से ज़्यादा ही है। और ये जो आपका 62.09% प्रमोटर्स का होल्डिंग है, इसमें कुछ भी शेयर प्लेज नहीं है, प्लेजिंग शेयर का जो परसेंटेज है वो बिल्कुल जीरो है, जो कि फंडामेंटली एक अच्छा बात है। और ये कंपनी हर एक ईयर पे अच्छा खासा आपका रेवेन्यू भी जनरेट करता है एंड कॉन्टिन्यूसली आपका प्रॉफिट में भी है, जो कि फंडामेंटली एक अच्छा बात है। और इस कंपनी ने लास्ट एक साल के अंदर रिटर्न दिया है 96.08% का, जो कि मेरे हिसाब से एक साल के लिए एक अच्छा रिटर्न है। और इस कंपनी ने अभी तक आपका मैक्सिमम रिटर्न दिया है 520.66% का। ओके, और ये जो कंपनी है AKG EXIM, ये कंपनी मनी कंट्रोल का टेक्निकल के हिसाब से डेली चार्ट में देखिए क्या है, वेरी बुलिश। एक बार वीकली चार्ट पे भी देख लेंगे तो देखिए वीकली चार्ट पे भी ये शेयर आपका वेरी बुलिश है। एक बार मंथली चार्ट पे भी देख लेंगे तो देखिए मंथली चार्ट पे ये शेयर आपका बुलिश है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, सीधे चले जाएंगे इस शेयर का चार्ट पे एंड ऊपर जाके इस शेयर का चार्ट का भी एक बार एनालिसिस कर लेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड हो सके तो बेल आइकन में भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों के पास ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन चला जाए। और एक बात, पूरा वीडियो देखने के बाद अगर आप लोगों को इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे, कुछ भी इन्फॉर्मेटिव लगे तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों का एक लाइक मुझे हर रोज अच्छा अच्छा शेयर ढूंढ के उसके ऊपर वीडियो बनाने के लिए एनर्जी देता है।
तो अभी देखिए मैंने कंप्यूटर स्क्रीन पे इस शेयर का वन डे का चार्ट ओपन कर लिया हूँ। तो पहला चीज़ देखिए इस जगह पे, ये आपका है नाइन्थ नवंबर 2022 का दिन। यहाँ पे जो कैंडल फॉर्म हुआ था, इस कैंडल में सुपर टेन ने बाय सिग्नल दिया था, जो कि टेक्निकली एक अच्छा बात है। तब से देखिए इस शेयर का प्राइस आपका कॉन्टिन्यूसली ऊपर की तरफ ही भाग रहा है। एंड डेली चार्ट के हिसाब से अभी ये शेयर आपका fifty days, hundred days and two hundred days तीनों मूविंग एवरेज का जो लाइन है इसके ऊपर ही ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। अगर हम लोग आरएसआई की बात करेंगे तो आरएसआई भी यहाँ पे आपका अबव 60 है एंड एमएसीडी भी आपका जीरो पॉइंट से ऊपर है। मतलब डेली चार्ट में ज़्यादातर इंडिकेटर यहाँ पे हम लोगों को बुलिश इंडिकेशन ही दिखा रहा है। ओके, तो अभी देखिए मैंने कंप्यूटर स्क्रीन पे इस शेयर का वन वीक का चार्ट भी ओपन कर लिया है। तो पहला चीज़ देखिए इस जगह पे, ये आपका है अगस्त 2022 का फोर्थ वीक। यहाँ पे हम लोगों को एक आपका पॉजिटिव कैंडल फॉर्म होता हुआ दिखा था, जिस कैंडल में सुपर टेन ने बाय सिग्नल भी दिया था, जो कि टेक्निकली एक अच्छा बात है। तब से देखिए कॉन्टिन्यूसली इस शेयर का प्राइस आपका ऊपर की तरफ ही भाग रहा है। एंड लास्ट वीक में भी यहाँ पे हम लोगों को पॉजिटिव कैंडल ही फॉर्म होता दिखा। एंड वीकली चार्ट के हिसाब से भी अभी ये शेयर आपका 50 days and 100 days moving average का जो लाइन है इसके ऊपर ही ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। ओके, अगर हम लोग आरएसआई की बात करेंगे तो आरएसआई भी यहाँ पे आपका अबव 60 है एंड एमएसीडी भी आपका जीरो पॉइंट से ऊपर है। और एक चीज़ देखिए, ये जो आपका 50 days and 100 days moving average का लाइन है, इन दोनों लाइन के बीच में एक आपका क्रॉसओवर फॉर्म हुआ है। जब भी ऐसा क्रॉसओवर फॉर्म होता है शेयर का प्राइस ज़्यादातर आपका ऊपर की तरफ ही भाग रहा है, जो कि टेक्निकली एक अच्छा बात है। मतलब वीकली चार्ट में भी ज़्यादातर इंडिकेटर यहाँ पे हम लोगों को बुलिश इंडिकेशन ही दिखा रहा है। ओके, तो अभी इस शेयर का जो करंट मार्केट प्राइस है अराउंड आपका रुपीज़ सेवेंटी फाइव, अगर लगभग इसी रेंज पे इस शेयर को खरीदा जाए तो मेरे हिसाब से शॉर्ट टर्म में ये शेयर आपका रुपीज़ एट्टी फाइव से लेके नाइन्टी का जो टारगेट है ये भी अचीव कर सकता है। लेकिन कुछ भी एक्शन लेने से पहले आपका जो फाइनेंशियल एडवाइजर है उससे एक बार जरूर कंसल्ट कर लीजिएगा, क्योंकि मैं कोई से भी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ, मैं यहाँ पे किसी भी तरीके का कुछ भी टिप्स नहीं देता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, मेरा जितना टेक्निकल एंड फंडामेंटल का नॉलेज है उसके ऊपर बेस करके वीडियो बना के आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूँ कि कौन सा सा टेक्निकली कैसा है, कौन सा सा फंडामेंटली कैसा है। तो आजकल इतना ही, पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।